दोस्तों, आज के इस वीडियो में विज्ञान और पर्यावरण के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे जो कि आपके सुपर टेट और लेखपाल भर्ती के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए, एक एक प्रश्न को आप लोग अच्छे से देखिए और सभी प्रश्नों का उत्तर भी आप लोग कमेंट में बताइए। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न लेते हैं दोस्तों। पहला प्रश्न आपके सामने है, मनुष्य के शरीर में कितना प्रतिशत जल होता है? ऑप्शन है सत्तर प्रतिशत, बीस प्रतिशत, नब्बे प्रतिशत या सौ प्रतिशत। यहाँ पर दोस्तों आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, मनुष्य के शरीर में कुल सत्तर प्रतिशत जल पाया जाता है। याद रखिएगा, पैंसठ से लेकर के सत्तर प्रतिशत जल दोस्तों मनुष्य के शरीर में पाया जाता है, इसलिए आपका यहाँ पर ए ऑप्शन सही है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसका आंसर बताइए। कितने डिग्री सेल्सियस वाले जल का घनत्व सबसे अधिक होता है? पाँच, चार, तीन, दो। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, चार डिग्री सेल्सियस वाले जल का जो घनत्व होता है वह सबसे अधिक होता है, इसको ध्यान रखिएगा। यहाँ पर दोस्तों आपका बी ऑप्शन सही है, चार डिग्री सेल्सियस। चार डिग्री सेल्सियस पर जल का जो घनत्व होता है वह सबसे अधिक होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न था। अगला प्रश्न है, पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, कब मनाया जाता है? पाँच जून, सात जून, आठ जून, नौ जून। यहाँ पर दोस्तों आपका सही जवाब है पर्यावरण दिवस पाँच जून को मनाया जाता है। ए ऑप्शन आपका यहाँ पर सही है। देखिए दोस्तों, विश्व पर्यावरण दिवस पर्यावरण की सुरक्षा और संरक्षण के लिए पूरे विश्व में मनाया जाता है। और याद रखिएगा, पहला विश्व पर्यावरण दिवस पाँच जून उन्नीस सौ तिहत्तर को मनाया गया था। पाँच जून उन्नीस सौ तिहत्तर को पहला विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया था। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, मिनी माता रोग होता है। ऑप्शन है जल में पारे से, जल में नाइट्रोजन से, जल में ऑक्सीजन से या सभी। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, मिनी माता रोग जल में पारे के घुलने से होता है। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही है। देखिए दोस्तों, मिनी माता रोग एक न्यूरोलॉजिकल सिंड्रोम है जो गंभीर पारा विषाक्तता के कारण होता है और यह सबसे पहले दोस्तों जापान में पाया गया था। अगला प्रश्न देखेंगे, सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए। ब्लू बेबी सिंड्रोम किसके अधिकता से होता है? ऑप्शन है पेयजल में नाइट्रेट के, पेयजल में फ्लोराइड के, पेयजल में क्लोरीन के या सभी। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, ब्लू बेबी सिंड्रोम पेयजल में नाइट्रेट के अधिकता से होता है। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही है। यह बीमारी दोस्तों कुछ शिशुओं के जन्म के बाद शुरू होता है। इस बीमारी में दोस्तों शिशुओं के त्वचा का जो रंग होता है वह नीला पड़ जाता है, जिसे साइनोसिस कहते हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, बीओडी द्वारा होता है। ऑप्शन है जल प्रदूषण का मापन या वायु प्रदूषण का मापन। यहाँ पर दोस्तों आपका सही जवाब है बीओडी द्वारा जल प्रदूषण का मापन किया जाता है। बीओडी का फुल फॉर्म होता है दोस्तों बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड। चलिए आगे बढ़ते हैं।
डीडीटी है। ऑप्शन है खरपतवारनाशी, कीटनाशी, दोनों या कोई नहीं। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, डीडीटी एक कीटनाशी है, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही है। इसका पूरा नाम है दोस्तों डाइक्लोरो डाईफेनाइल ट्राइक्लोरोइथेन, ठीक है, यह एक कीटनाशी है, इसको ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, 2.4 डी क्या है? खरपतवारनाशी या कीटनाशी या दोनों या कोई नहीं। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, 2.D एक खरपतवारनाशी है, यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही है। इसका पूरा नाम दोस्तों डाइक्लोरोफेनाक्सी एसिटिक अम्ल है, इसको ध्यान रखिएगा। इसका उपयोग दोस्तों चौड़ी पत्ती वाले जो खरपतवार होते हैं उनको नष्ट करने के लिए किया जाता है। आगे बढ़ते हैं, वायु प्रदूषण का सूचक है शैवाल, कवक, लाइकेन, जीवाणु। यहाँ पर दोस्तों आपका सही जवाब है वायु प्रदूषण का सूचक लाइकेन होता है। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही है। लाइकेन क्या है दोस्तों? लाइकेन ऐसी छोटी वनस्पतियों का एक समूह है जो विभिन्न प्रकार के आधारों पर उगे हुए पाए जाते हैं, जैसे प्राचीन दीवारों पर, भूतल पर, चट्टानों पर। तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही है। आगे बढ़ते हैं, अम्ल वर्षा का कारण है। ऑप्शन है वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, मृदा प्रदूषण या सभी। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, अम्ल वर्षा का कारण वायु प्रदूषण होता है, इसलिए आपका यहाँ पर ए ऑप्शन सही है। देखिए दोस्तों, वायुमंडल में उपस्थित NO2 गैस और SO2 गैस अम्लीय वर्षा के लिए मुख्य कारक माने जाते हैं। तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही है, इसको ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। अम्ल वर्षा में उपस्थित अम्ल हैं, कौन कौन से अम्ल पाए जाते हैं अम्ल वर्षा में? तो ऑप्शन आपके सामने है नाइट्रिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल, सिट्रिक अम्ल, एसिटिक अम्ल और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। यहाँ पर दोस्तों आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, अम्ल वर्षा में नाइट्रिक अम्ल भी पाया जाता है और सल्फ्यूरिक अम्ल भी पाया जाता है, इसलिए आपका यहाँ पर ए ऑप्शन सही है। नाइट्रिक अम्ल का सूत्र क्या होता है? इसका सूत्र होता है दोस्तों एच एन ओ थ्री, इसको याद रखिएगा। और सल्फ्यूरिक अम्ल का सूत्र होता है H two S O four, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न देखेंगे, ग्लोबल वार्मिंग का अर्थ है। ऑप्शन है पृथ्वी का गर्म होना, पृथ्वी का ठंडा होना, दोनों या कोई नहीं। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, ग्लोबल वार्मिंग का अर्थ होता है पृथ्वी का गर्म होना। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही है। देखिए दोस्तों, वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसें जैसे कि मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड, क्लोरोफ्लोरोकार्बन आदि के बढ़ने के कारण पृथ्वी के औसत तापमान में होने वाली बढ़ोतरी को ग्लोबल वार्मिंग कहा जाता है। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही है। आगे बढ़ते हैं, ग्लोबल वार्मिंग के कारण होता है।
ऑप्शन है उत्तरी ध्रुव का बर्फ पिघल जाता है, दक्षिणी ध्रुव का बर्फ पिघल जाता है, या दोनों या कोई नहीं। यहाँ पर दोस्तों आपका सही जवाब है दोनों। सी ऑप्शन आपका यहाँ पर सही है। उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव दोनों का जो बर्फ है वह पिघल जाता है ग्लोबल वार्मिंग के कारण, इसलिए आपका यहाँ पर सी ऑप्शन सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है दोस्तों, ओजोन परत को कहते हैं, क्या कहते हैं? जीवन रक्षक परत या जीवन विनाशक परत या सल्फर डाइऑक्साइड या सभी। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, ओजोन परत को जीवन रक्षक परत कहा जाता है क्योंकि यह सूर्य से आने वाली हानिकारक पराबैंगनी किरणों से हमारी रक्षा करती है, इसलिए आपका यहाँ पर ए ऑप्शन सही है। आगे बढ़ते हैं, ओजोन परत के क्षरण का कारण है। ऑप्शन है chlorofluorocarbon, carbon dioxide, sulphur dioxide या सभी। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, ओजोन परत के क्षरण का कारण क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, इसे दोस्तों सी एफ सी गैस भी कहा जाता है। तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही है। आगे बढ़ते हैं, पराबैंगनी किरणों को कौन रोकता है? ऑप्शन है ओजोन परत, ग्रीन हाउस गैसों का परत, दोनों या कोई नहीं। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, पराबैंगनी किरणों को ओजोन परत रोकता है, यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही है। ओजोन परत दोस्तों किस मंडल में पाया जाता है? अगर यह पूछा जाए तो आपका जवाब होगा समताप मंडल में पाया जाता है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, ओजोन दिवस मनाया जाता है, कब मनाया जाता है? 16 दिसंबर, 16 सितंबर, 16 अगस्त, 16 नवंबर। यहाँ पर दोस्तों आपका सही जवाब है 16 सितंबर। बी ऑप्शन आपका यहाँ पर सही है, 16 सितंबर को ओजोन दिवस मनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं, वायु में उपस्थित लेड से होता है, क्या होता है? फेफड़ों का कैंसर, त्वचा का कैंसर, दोनों या कोई नहीं। यहाँ पर दोस्तों आपका सही जवाब है फेफड़ों का कैंसर। ए ऑप्शन आपका यहाँ पर सही है, वायु में उपस्थित लेड से दोस्तों फेफड़ों का कैंसर होता है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है दोस्तों, ध्वनि प्रदूषण की तीव्रता मापते हैं, किसमें मापते हैं? डेसिबल में, हेक्टेयर में, मीटर में या सभी में। यहाँ पर दोस्तों आपका सही जवाब है ध्वनि प्रदूषण की तीव्रता डेसिबल में मापी जाती है। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही है। आगे बढ़ते हैं, रेड डाटा बुक संबंधित है, किससे संबंधित है? विलुप्त प्रजातियों की सूची से, आम का संग्रह से, केले का संग्रह से या सेब का संग्रह से। यहाँ पर दोस्तों आपका सही जवाब है विलुप्त प्रजातियों की सूची से संबंधित है। ए ऑप्शन आपका यहाँ पर सही है। यह सभी दोस्तों संकटापन्न जानवरों, पौधों और प्रजातियों का रिकॉर्ड रखता है, इसको ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, मृदा अपरदन का कारण है, क्या होता है कारण? नदी का तेज बहाव, भूस्खलन, तीव्र वायु या सभी। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? तो यहाँ पर दोस्तों मृदा अपरदन का कारण नदी का तेज बहाव भी होता है, भूस्खलन भी होता है, तीव्र वायु भी होता है, इसलिए आपका यहाँ पर सभी ऑप्शन सही है। आगे बढ़ते हैं, कोशिकाओं के समूह को कहते हैं। ऑप्शन है कोशिका, ऊतक, अंग, सभी। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, कोशिकाओं के समूह को ऊतक कहा जाता है। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही है। देखिए दोस्तों, ऊतक जो होता है यह शरीर को आकृति प्रदान करता है, साथ में पेशियों को आधार प्रदान करता है और हृदय, फेफड़े इन सभी की सुरक्षा करता है। तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपके सामने है, P बराबर W अपान टी किसका सूत्र है? आपको यह बताना है, शक्ति का, बल का, ऊर्जा का, संवेग का। देखिए दोस्तों, P से क्या होता है? पावर होता है, ठीक है, और W से वर्क होता है, T से टाइम होता है। तो P बराबर W अपान टी दोस्तों यह पावर मतलब शक्ति का सूत्र है। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है दोस्तों, एक अश्वशक्ति बराबर होता है सात सौ छियासी वाट के, चार सौ छिहत्तर वाट के, सात सौ छियालीस वाट के या सात सौ चौंसठ वाट के। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, एक अश्वशक्ति सात सौ छियालीस वाट के बराबर होता है। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही है। ज्योति तीव्रता का एसआई मात्रक है। ऑप्शन है केल्विन, कैंडला, मोल, सेकंड। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, ज्योति तीव्रता का एसआई मात्रक कैंडला होता है। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही है। केल्विन की बात करते हैं दोस्तों, तो केल्विन दोस्तों याद रखिएगा यह ताप का मात्रक होता है, ठीक है। और मोल की बात करते हैं, मोल दोस्तों ये पदार्थ की मात्रा का मात्रक होता है। सेकंड दोस्तों यह समय का मात्रक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रकाश वर्ष मात्रक है समय का, चाल का, वेग का, दूरी का। यहाँ पर आपका सही जवाब है दोस्तों प्रकाश वर्ष यह दूरी का मात्रक है। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन सही है। देखिए दोस्तों, समय का मात्रक क्या होता है? समय का मूल मात्रक सेकंड होता है, इसको ध्यान रखिएगा। और चाल का एसआई मात्रक दोस्तों मीटर प्रति सेकंड होता है और वेग का एसआई मात्रक दोस्तों मीटर प्रति सेकंड होता है। तो चाल और वेग दोनों का मीटर प्रति सेकंड होता है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे, जंतु विज्ञान के पिता हैं कौन है? अरस्तु, लैमार्क, ट्रेविरेनस, कोई नहीं। यहाँ पर आपका सही जवाब है दोस्तों जंतु विज्ञान के पिता अरस्तु हैं। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे, रेशम उद्योग को कहते हैं। ऑप्शन है सेरीकल्चर, पिसीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, एपीकल्चर। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, रेशम उद्योग को सेरीकल्चर कहते हैं। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही है। पिसीकल्चर की बात करते हैं, पिसीकल्चर दोस्तों मत्स्य पालन से संबंधित है और हॉर्टिकल्चर दोस्तों यह बागवानी से संबंधित है, इसमें अनाज, फूलों, पौधों का अध्ययन किया जाता है। एपीकल्चर दोस्तों यह मधुमक्खी पालन से संबंधित है। तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही है। तो दोस्तों आज का वीडियो यहाँ पर समाप्त होता है। ये सभी प्रश्न आपके आगामी एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यह वीडियो आपको कैसा लगा आप लोग जरूर बताइए। अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।